नमस्कार। आज मैं फिर आपके सामने अपराध की एक और घटना लेकर आया हूँ। ये भी उसी वक्त की है जब मैं डीआईजी रेंज बरेली था। आज की घटना की तारीख है 17 नवंबर 2020। वक्त था शाम को सात बजे। थाना था सिधौली और डिस्ट्रिक्ट यानी जिला था शाहजहांपुर। इंस्पेक्टर थे जय नारायण पांडे, एसएचओ सिधौली जय नारायण पांडे। सात बजे शाम को, सात साढ़े सात बजे शाम को इसलामुद्दीन सन ऑफ शेर मोहम्मद, गांव है इनका रामपुर तरहार, जो थाना क्षेत्र सिधौली का ही गांव है, वो अपने साथ पंद्रह बीस लोगों को लेकर थाने पर आए। रसूख वाले व्यक्ति थे अपने गांव के। इंस्पेक्टर साहब डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे गए हुए थे, कोई क्राइम मीटिंग थी एसएसपी की। जो सीनियर सब इंस्पेक्टर यानी एसएसआई होते हैं, सेकंड इन कमांड थाने के, वो थाने पर मौजूद थे। इत्तेफाक से वो डे अफसर भी थे उस दिन के। इतने लोगों को देखकर उन्होंने पूछा क्या बात है। इसलामुद्दीन ने कहा कि मेरे भाई की हत्या हुई है। एसएसआई ने पूछा आप कोई तहरीर लाए हैं? उन्होंने कहा नहीं, सब तहरीर तो नहीं लाया हूँ, मैं मुजवानी पूरा वाक़या बता सकता हूँ। एसएसआई ने कहा मर्डर, मर्डर की सूचना है, आप कागज़ ले लें, कलम ले लें, यहीं पे तहरीर लिख लें, तब तक मैं अपने इंस्पेक्टर को फ़ोन से इत्तला करता हूँ। उन्होंने फ़ौरन इंस्पेक्टर को इत्तला की कि साहब मर्डर की सूचना आई है, गांव है रामपुर तरहार। इंस्पेक्टर ने कहा कि मैं आधे रास्ते में हूँ, आ रहा हूँ, इस बीच तुम तहरीर लिखवा के एफआईआर कराओ और फोर्स को मौके पर भेजो, तब तक मैं आ जाऊँगा। एसएसआई ने यही किया और एक तहरीर ली इसलामुद्दीन से। उस पर एफआईआर करने के आदेश तो एसएचओ को होंगे, एसएचओ के हस्ताक्षर से ही होते हैं। तो उस पर उसने आदेश किया कि बाबत तहरीर इंस्पेक्टर को इत्तला की गई, वक्त इतने बजे, वक्त उन्होंने सात साढ़े सात का बताया, लिखा होगा उसमें कि वक्त इतने बजे एसएचओ ने बजरिए मोबाइल फ़ोन एफआईआर दर्ज करने के ज़ुबानी आदेश दिए हैं, लिहाजा एफआईआर अंकित की जाए। ये मार्क किया जाता है हेड मुहर्रिर को, ताकि वो उसको जो सीसीटीएनएस का कंप्यूटर ऑपरेटर है उसको दे दे और ये एफआईआर सीसीटीएनएस से कंप्यूटराइज्ड कॉपी उसकी निकल आए।
एफआईआर फ़ौरन दर्ज हो गई। क्राइम नंबर 617 बटे बीस, धारा 302। तहरीर के हिसाब से जो अपराध बना वो 302 था। थोड़ी सी फोर्स को मौके के लिए रवाना कर दिया ताकि वहाँ पे भीड़ भाड़ को थोड़ा दूर रखें और कोशिश ये करें कि सीन ऑफ क्राइम है वो प्रिजर्व रहे। इसी बीच में इंस्पेक्टर आ गए। इतनी भीड़ को देखकर उन्होंने पूछा, क्या बात है? एसएसआई ने बताया कि आपके आदेश पर एफआईआर कर दी गई है। 302 आईपीसी की तहरीर इन्होंने दी थी, उस पर एफआईआर बनी, वो हमने कर दी है, कॉपी इनको दे दी है, फोर्स मैंने वहाँ भेज दी है। फिर भी इंस्पेक्टर ने कहा कि ठीक है, आप भी चलिए, मैं आता हूँ पीछे पीछे, इन लोगों से ज़रा बातचीत कर लूँ कि वाक़या क्या है। इसलामुद्दीन ने कहा कि कल यानी 16 तारीख को दिन में 9 बजे के आसपास मेरा छोटा भाई संजू घर से कहीं निकला था, शाम को नहीं आया। फिर रात में जब 12 बज गए तो हम लोगों ने ढूंढना शुरू किया। मोबाइल फ़ोन उसका स्विच ऑफ था। अगले दिन भी हम लोग पूरा टाइम ढूंढते रहे और दिन में ये पता लगा कि सेठपाल के खेत में जहाँ पराली है, <clears throat> पराली पुआल को कहते हैं, जो गेहूं निकालने के बाद उसका पेड़ का, जो गेहूं निकालने के बाद पौधे का बचा हुआ हिस्सा होता है उसको पराली कहते हैं। <clears throat> आपने पिछली गर्मियों में और इसके पहले की गर्मियों में पंजाब में और उत्तर प्रदेश में पराली जलाने से दिल्ली में जो कोहरा या कुहासा सा हो गया था, सूर्य की किरण नहीं आ रही थी, उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट के तमाम आदेश टीवी पर देखे होंगे। ये वही पराली इकट्ठा हो गई थी वहाँ और उस पराली पर के बीच में ये बॉडी उसकी मिली थी। मुकदमा कायम हो गया था, सभी अधिकारियों को बता दिया गया और आठ साढ़े आठ बज गए थे। वहाँ से इन लोगों को लेके वो मौके के लिए रवाना हुए। इंस्पेक्टर जय नारायण पांडे मौके पर पहुंच के देखा उसकी लाश वहाँ पड़ी हुई थी। देख के ही पता लग गया कि लाश कहीं और से लाकर यहाँ फेंकी गई है, क्योंकि न तो वहाँ कोई संघर्ष के निशान थे, न बहुत ज़्यादा आने जाने वालों के निशान थे, किसी तरह का ब्लड वहाँ पर मौके पर नहीं पड़ा था। शरीर में छोटे मोटे नीलगु निशान के साथ साथ ऐसा लग रहा था गला दबाकर उसकी हत्या की गई है। नवंबर की रात थी, अंधेरा था।
मुश्किल काम था कि उस समय वहाँ कोई जांच पड़ताल की जाती, लिहाजा इंस्पेक्टर उसी गांव में रामपुर तरहार में स्टे कर गए। अधिकारियों को सुबह आने के लिए और यूनिट्स को भी सुबह आने के लिए बताया कि बिल्कुल अंधेरा है, कुछ नहीं पता लगेगा, कोई ज़रूरी चीज़ हो सकता है छूट जाए, इसलिए आप कल सुबह आइए। सुबह टीमें सब आ गईं, सबने अपना अपना काम किया। मृतक का नंबर, इनका नंबर, उनका नंबर, जो जितने नंबर उपलब्ध हुए वो सारे नंबर लेकर सर्विलांस और क्राइम ब्रांच की टीम चली गई। डॉग स्क्वाड का डॉग भी आया वहाँ, मौके से सूंघते समय बस एक ही चीज़ दे पाया कि जो कुछ भी हुआ गांव से हुआ। गांव तक वो गया, गांव से लौट के आया। मैं बहुत बार ये बता चुका हूँ कि पाँच या छः इंसिडेंट्स को छोड़ के डॉग ने जो जानकारी दी बहुत आधी अधूरी दी। उसका कारण ये है कि हर गांव में बहुत बड़ी संख्या में मोटरसाइकिलें, बहुत बड़ी संख्या में ट्रैक्टर ये चलते रहते हैं और इसकी पेट्रोल और डीजल की स्मेल को वो ह्यूमन स्मेल से आ, से ओवर पावर नहीं कर पाता। और जहाँ ये ट्रेल मिलती है डीजल या पेट्रोल की या दूसरे किसी सुगंधित चीज़ की, वहीं ये डॉग भटक जाते हैं। <clears throat> वही इस केस में भी हुआ। खैर, हैंडलर ने जो कुछ भी आ, उनको बताया कि साहब गांव से ही आना हुआ है, गांव से ही जाना हुआ है, ये रास्ता है, वो रास्ता है। उसके बाद डॉग स्क्वाड वाले भी चले गए। फॉरेंसिक वालों को वहाँ कुछ हाथ लगा नहीं, क्योंकि घटना उस जगह की नहीं थी। घटना कहीं करके और वो लाकर उसे वहाँ पर फेंक दिया गया था। लाश का पंचायतनामा हुआ। पंचायतनामा होके लाश को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में चीड़ घर भेज दिया गया पोस्ट वास्ते पोस्टमार्टम। एक किसी ने कल कमेंट किया था कि आपने पोस्टमार्टम का नाम आपने दुनिया भर की चीज़ें बताई, शव विच्छेदन बताया, पोस्टमार्टम बताया, चीड़ घर बताया, ये सब बताया। एक वर्ड और है इसका, अंत्य परीक्षण। उन्होंने बिल्कुल सही फरमाया, अंत्य परीक्षण भी होता है। असल में जो नया फॉर्मेट पोस्टमार्टम का आया है, जिस फॉर्मेट में डॉक्टर को, पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर को सारी इन्फॉर्मेशन भरनी होती है, पहले जो आज से पाँच सात साल पहले जो फॉर्मेट था उसमें ऊपर ही अंत्य परीक्षण आख्या लिखा रहता था, पोस्टमार्टम रिपोर्ट लिखी रहती थी। लेकिन अंत्य परीक्षण शब्द का इस्तेमाल कॉमन पार्लेंस में नहीं किया जाता।
लोग ज़्यादा क्लिष्ट होने की वजह से इसका प्रयोग कम करते हैं या नहीं करते हैं। इवन केस डायरीज में हमेशा पोस्टमार्टम रिपोर्ट हमारा आईओ लिखता है, कभी वो अंत्य परीक्षण नहीं लिखता, पर ये सही है, अंत्य परीक्षण भी उसको कहते हैं। मतलब जो कट किया जाएगा बॉडी को, ओपन किया जाएगा हार्ट को, ब्रेन को या स्टमक को, तो उसके जो अंदर की चीज़ें हैं अंतिम वस्तु तक देखने के लिए उसे अंत्य परीक्षण कहते हैं। चिकित्सक के पैनल से वीडियोग्राफी कराई गई। आप समझ सकते हैं कि वादी मुकदमा कितना प्रभावशाली होगा। बीस आदमियों को लेकर थाने पर जाना, फोर्स का वहाँ पर पहुँचना, उसके बाद ये रिक्वेस्ट कि साहब इसमें हमको कुछ गड़बड़ दिखाई देती है, सीएमओ से और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से परमिशन लेकर या उनसे रिक्वेस्ट करके इसकी पोस्टमार्टम, एक तो इसका पोस्टमार्टम वीडियोग्राफी में कराया जाए, दूसरा पैनल ऑफ डॉक्टर से इसका पोस्टमार्टम कराया जाए। हालांकि ये एसपी का प्रेरोगेटिव होता है कि वो किस केस को पैनल से कराए, किस केस को न कराए, लेकिन जो मैंडेटरी है वो महिला संबंधी अपराध के लिए है। किसी महिला की मृत्यु होने पर, किसी महिला की अस्वाभाविक मृत्यु होने पर, अननेचुरल डेथ होने पर या किसी और तरह से मृत्यु होने पर एक डॉक्टर सहित पूरे पैनल से पोस्टमार्टम और इसकी वीडियोग्राफी, ये मैंडेटरी प्रोविज़न है। लेकिन बाकी सब मर्डर के केसेस में या बाकी ऐसे केसेस में जिसमें पोस्टमार्टम कराना है, वो डीएम और एसपी का प्रेरोगेटिव होता है कि वो उसको पैनल के पैनल ऑफ डॉक्टर्स से कराए या जो रूटीन के डॉक्टर्स रोज़ करते हैं उनसे कराए, वीडियोग्राफी कराए या न कराए। बहरहाल रसूखदार उस परिवार ने रिक्वेस्ट करके इसकी पैनल डॉक्टर से पोस्टमार्टम कराया और पोस्टमार्टम की वीडियोग्राफी भी कराई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के हिसाब से cause of death due to asphyxia as a result of throttling. शरीर में एंटीमॉर्टम इंजरीज का भी जिक्र किया गया था। तमाम नीलगु निशान थे, लेकिन ये निशान ऐसे नहीं थे जिनसे मृत्यु कारित हो सके। ये ऐसा लगता है कि आपस में लड़ने, झगड़ने, संघर्ष के कारण लगी हुई चोटें हैं। कुछ कुंद चोटों का भी उसमें जिक्र किया गया है, बट वो खुली हुई चोटें नहीं थी। बॉडी उनके परिजनों को हैंडओवर कर दी गई। परिजनों ने उसका अंतिम संस्कार कर दिया। इंस्पेक्टर फ़ौरन वहाँ पहुँच गए, क्योंकि मैंने बताया आपको रसूखदार आदमी थे, पहुँचना ही था इंस्पेक्टर को। थाना भी पूरा पहुँच गया मामले की जांच करने के लिए।
वादी वादी मुकदमा जो थे इसलामुद्दीन, उनका, उनके पूरे परिवार का बयान लिया गया। उन्होंने किसी पे शक व शुबहा ज़ाहिर नहीं किया, कतई ज़ाहिर नहीं किया कि किस पे उनको शक हो सकता है। गाँव वाले भी बहुत दबी ज़ुबान में बात कर रहे थे। जैसा इंस्पेक्टर जयनारायण पांडे ने बताया कि बहुत रसूखदार लोग हैं, उनके खिलाफ बोलने को या उनके समर्थन में बोलने को या कुछ ऐसी बात जो ज़ुबान से निकल जाए कहने को कोई तैयार नहीं था। 99 परसेंट लोगों ने कहा, साहब, मुझे कुछ नहीं पता, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, क्या है, कुछ नहीं पता। पर बात खुलनी थी, धीरे धीरे खुली। मृतक के मकान के बराबर ही गुड्डू पुत्र रामविलास का मकान है, ठीक बराबर, ठीक बगल में। दोनों परिवारों का एक दूसरे के यहाँ आना जाना है। जैसा मैंने कल बताया था, यहाँ भी वही हालत है। एक परिवार गाँव का सबसे दबंग, जो मृतक का परिवार था, दूसरा जो उसका पड़ोसी था वो बहुत ही गरीब, गरीबों में गरीब की श्रेणी का, अपना गुजर बसर किसी तरह करने वाले लोग थे। वहाँ दबे छिपे हर दबंग का या हर जो रसूखदार आदमी होता है उसका कोई ना कोई विरोधी भी होता है। इंस्पेक्टर ने कोशिश करके उनके कुछ विरोधियों का पता किया, रात ही रात उनके बयान लिए। उन्होंने ये कहा कि साहब मैं बता दूंगा, लेकिन हमारा ऑफिशियल बयान मत न कोर्ट करिए न कहीं लिखिए। मैं किसी कोर्ट के कचहरी के गवाही के चक्कर में नहीं पड़ना चाहता, मेरी उनसे दुश्मनी है। उन्होंने इंस्पेक्टर को कॉन्फिडेंस में लेके बताया कि साहब ये जो मरा है ये बहुत सरहंग था, बहुत दबंग था, बहुत हथछुट था और लंगोट का बहुत ढीला था। इसने पूरे गांव में जुल्म मचा रखा था और जो ये कहता था वही लोग करते थे। लड़कियां औरतें इसको देख के ही भाग जाती थीं। इंस्पेक्टर के समझ में आ गया। उन्होंने कहा लेकिन फिर मारा किसने इतने दबंग आदमी को? उसने कहा साहब इसके पड़ोस में जो आदमी है, रामविलास का बेटा है, कुछ उससे कहा सुनी हुई थी, ये मेरी जानकारी में है, क्योंकि मैं हर उस आदमी की तलाश में रहता था जो इसका विरोध करे या जिसके ऊपर ये जाति करे। प्रधानी के इलेक्शन आने वाले थे, वो लिहाज भी, वो उस हिसाब से भी ये आदमी बहुत ज़रूरी था। ये उनके ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ा करता था। इन वो क्या, उसके परिवार के लोग लड़ते थे। सूचना बहुत इम्पोर्टेंट थी। गुड्डू और रामविलास का नंबर लिया गया।
गांव के ही थे और गांव में ही उनकी लोकेशन भी आई। बाकी लोगों की भी जहां लोकेशन आती है वहीं इनकी लोकेशन भी आई। और इन लोगों को थाने पर बुलाया गया। घटना के तीन दिन बाद 21 नवंबर 2020 को गुड्डू और उनके पिता रामविलास दोनों आ गए। पूछताछ शुरू हुई। पहले कुछ भी बताने को तैयार नहीं थे। धीरे धीरे करके उन्होंने रोना शुरू किया, फिर रो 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 के अपनी बातें बताईं। उन्होंने बताया कि साहब ये जो मृतक है संजू, इससे हमारा पूरा परिवार आजिज़ है। मेरी एक बेटी है जिसका नाम मैं बदल के बता रहा हूँ, प्रीति। ये जब पंद्रह सोलह साल की थी तो ये इसके चक्कर में घूमा करता था। हम लोगों ने बड़ी कोशिश की, इनके घर वालों से शिकायत की, कोई सुनने को तैयार नहीं था। उसका नाम लेते ही इनके घर वाले बिदक जाते थे। और हद तो एक दिन तब हो गई जब ये घर में घुस गया और मेरी बेटी के साथ दुर्व्यवहार किया। तब से हम लोग उसको बंद करके रखते थे, कभी बाहर नहीं जाने देते थे। इवन गांव की शादी ब्याह में भी हम उसको जाने नहीं देते थे। हम उसके 18 साल होने का इंतज़ार कर रहे थे। इस बीच में शादियां ढूंढ रहे थे कि पहले से शादी तय कर लेंगे, जब वो 18 की हो जाएगी, क्योंकि अगर 18 से पहले हम शादी करेंगे तो फिर ये लोग पुलिस को शिकायत करके शादी भी रुकवा देंगे और बंद भी करा देंगे। इतने दबंग और रसूखदार लोग हैं ये। जैसे ही प्रीति 18 साल की हुई, उसकी शादी मैंने बहुत दूर कर दी। 14 जून को उसकी शादी इन लोगों ने कर दी। आकाश पुत्र रामवीर, निवासी जश्नपुर, थाना कांठ। ध्यान रहे ये घटना सिधौली की है, थाना कांठ वहाँ से दूर है, शाहजहाँपुर का ही थाना है, लेकिन बिल्कुल बॉर्डर का थाना है, बरेली के बॉर्डर से वो थाना लगता है। थाना कांठ के इस आकाश से उसकी शादी कर दी और फौरन विदा कर दिया। मारे डर के हम उसको वहाँ से विदा करा के नहीं लाते थे। शादी के एक हफ्ते बाद ही इस संजू ने मेरे दामाद आकाश को फ़ोन किया उससे कहा कि एक हफ्ते हो गए हैं, बहुत रख लिया तुमने उसको, उसको फ़ौरन उसके मायके भेजो। आकाश ने भी बहुत गुस्से में बात की कि तुम हो कौन और क्यों भेज दूं मैं, तुमसे क्या मतलब, मेरी पत्नी है, मेरी शादी हुई है। तो उसने धमकाया कि देखो <clears throat> बदतमीजी से बात मत करो, नहीं मैं वहाँ आके उसको ले जाऊँगा। आकाश डर गया। उसने ये बात अपने ससुर को बताई, अपनी पत्नी को भी बताई कि वो ये कह रहा था कि ये हमारी है, तुम छः सात दिन तुम्हारे यहाँ ले रह लिया बहुत है, इसे हमारे साथ ही रहना है। आकाश ने गुस्से में अपनी पत्नी प्रीति से पूछा, ये क्या बात है? प्रीति ने पूरी दास्तान बताई, रोते रोते बताई कि ये लोग दबंग हैं, हमारे ठीक पड़ोसी हैं, इन्होंने जीना हराम कर रखा है, हमारा नहीं बहुत लोगों का जीना हराम कर रखा है। जब मैं नाबालिग थी आज से डेढ़ दो साल पहले, तो मेरे घुस घर में घुसकर इसने मेरे साथ व्यभिचार किया, दुर्व्यवहार किया, मुझे कहीं का नहीं छोड़ा, मेरी इज्जत तार तार कर दी। सारे घर वालों को पता था, सब लोगों ने जाके वहाँ शिकायत भी की, लेकिन कोई सुनने को तैयार नहीं था। हम थाने पर नहीं जा सकते थे क्योंकि हमको पता था कि थाने में भी इनका रसूख चलता है। हम सिर्फ अपनी गरीबी और अपने भाग्य को कोसते रहे, हम कभी बाहर निकल निकले नहीं। घर वालों ने हमारे 18 साल यानी बालिग होने का इंतज़ार किया और बालिग होते ही हमारी शादी कर दी। आकाश ने सुना, उनका कोई बात नहीं है। एक बात तो ये कि मैं आसपास अपने गांव में सबको बता देता हूँ, अगर ये यहाँ आएगा तो हाथ पैर तोड़ देंगे, यहाँ तो आने का कोई प्रश्न ही नहीं है। हम लोगों के परिवार की भी इज्जत है, बाहर का कोई आदमी आके तुमको ज़बरदस्ती ले जाए या तुमसे कोई बदतमीजी करे, ये गांव बर्दाश्त नहीं करेगा। इसलिए इससे बेफिक्र रहो, तुम जैसे सामान्य रूप से यहाँ रहती हो वैसे रहो, यहाँ वो तुम्हारा कुछ भी बाल बांका नहीं कर सकता। पर हाँ, ये बात ज़रूर है, गांव की औरतें और बाकी समाज के लोग ताने दे रहे हैं कि भाई कैसी लड़की ब्याह के लाए हो कि मैके वाले पूछ ही नहीं रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि उसको फेंक के चले गए हैं। पहली होली में लड़कियां अपने मायके जाती हैं, ये मायके भी नहीं गई। और तमाम तीज त्यौहार ऐसे पड़ते हैं जो पहली बार लड़कियां उसमें अपने मायके में वो त्यौहार मनाती हैं।
तो इसलिए तुम्हारा जाना ज़रूरी है। उसने मना कर दिया, उनका नहीं, मैं वहाँ नहीं जाऊँगी, मायके जाऊँगी, फिर इसने कोई बदतमीज़ी की तो फिर मेरे सामने सुसाइड करने के सिवा कोई चारा नहीं होगा। आकाश ने कहा कि ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, अपने भाई को बुलाओ, तुम्हारा भाई गुड्डू वो आएगा विदा कराने, तो कम से कम गांव वालों को कहने को होगा कि साहब भाई विदा कराने आया है, किसी वजह से नहीं आ पाए थे ये लोग, भाई इनका विदा कराने आया है और मैं साथ में चलूँगा, मैं वहीं रहूँगा, तीन चार दिन तुम अपने घर वालों के पास रह लेना, मैं वहीं रहूँगा, मैं देखता हूँ ये क्या करते हैं। ऐसे कैसे हो सकता है कोई ज़बरदस्ती किसी के साथ कर दे। और यही हुआ भी। बारह ग्यारह यानी बारह दिसंबर को शादी इनकी हुई थी, चौदह जून को। बारह दिसंबर को आकाश गुड्डू गया अपनी बहन को विदा कराने, पहली बार ससुराल से घर लाने के लिए। तो उसकी बहन प्रीति और आकाश उसका बहनोई, ये तीनों लोग गांव में आ गए, पहुंच गए। लेकिन उसके मन में डर हमेशा बना था प्रीति का कि अब कुछ न कुछ बवाल ज़रूर होगा। वो बार बार फ़ोन करके आकाश को भी धमका चुका है कि इसको अपने मैके छोड़ो, बहुत रह ली तुम्हारे साथ ही। थोड़ा सबके मन में खटका लगा हुआ था कि पता नहीं क्या होगा। इसके वहाँ पहुँचते ही जब संजू को जानकारी हो गई तो <clears throat> उसने इसको फ़ोन किया कि घर के बाहर कब निकलोगी? उसने कहा हम नहीं निकलेंगे। उसने कहा निकलना पड़ेगा, मैं दो तीन दिन और इंतज़ार करूंगा, नहीं घर से उठा लाऊंगा। बारह की शाम वो पहुंची थी और सोलह की सुबह नौ बजे ये उसके घर में दाखिल हो गया संजू। घर में प्रीति के पिता, प्रीति का भाई और प्रीति का पति सब मौजूद थे। धड़धड़ाता हुआ चला गया, हाथ पकड़ा और बाहर घसीटने लगा। आकाश उसके पति ने कहा कि खबरदार, हाथ मत लगाना, ये मेरी पत्नी है। संजू ने अपने टेंटे में लगे हुए कट्टे को निकाल लिया, अंटे से कट्टा निकाला और कहा जान प्यारी है कि नहीं प्यारी है, नज़दीक आने की कोशिश भी मत करना, मैं इसे लेकर जा रहा हूँ। प्रीति रजिस्ट कर रही थी, लेकिन उसको घसीटते हुए बाहर निकालने लगा।
उस समय गुड्डू और आकाश के सब्र का बांध टूट गया। आकाश उछला और पूरी ताकत से उसको गिरा दिया, उसका कट्टा छीन लिया, उसके सीने पे सवार हो गया। गुड्डू और आकाश ने तब तक उसका गला दबाए रखा जब तक कि उसकी मौत नहीं हो गई। दिन में दस बजे ही वो मर चुका। उसको चुपचाप घर में छिपा लिया। शाम का जैसे ही अंधेरा होना शुरू हुआ, जाड़े की रात थी, पाँच साढ़े पाँच बजे अंधेरा हो जाता था। रात में नौ दस बजे ये लोग ले चले गए और सेठपाल के पुआल के पास बिल्कुल बीच में फेंक दिया। वहाँ से लौट आए। ये बात, ये पूछताछ के समय जब ये बात सुनी सब लोगों ने, थाने के एक एक सिपाही, महिला कांस्टेबल्स, क्योंकि जब इनको थाने पर बुलाया गया, गुड्डू को और आकाश को, तो प्रीति भी साथ में आई। उसने कहा हम भी चलेंगे। लाख मना करने के बाद वो अपने पति के साथ थाने पर भी गई। उपने, उसने अपने हिस्से की कहानी, अपने हिस्से की घटना, अपने हिस्से का जुल्म बताया। महिला कांस्टेबल चूंकि पूछताछ के समय मौजूद थीं, सब गमगीन हो गईं। पूरा थाना, थाने की सहानुभूति इन तीनों लोगों के प्रति हो गई, लेकिन अपराध अपराध है। 21 नवंबर को घटना के चौथे दिन गुड्डू, उसका बहनोई आकाश गिरफ्तार कर लिए गए। उन्हें जेल भेज दिया गया। गवाहों के बयान, फॉरेंसिक रिपोर्ट, बाकी सब चीज़ों को शामिल करते हुए 6 फरवरी को चार्जशीट नंबर उनतालीस से अदालत में सारे साक्ष्य दाखिल कर दिए गए। <clears throat> ये घटना कल की वाली घटना के कंटिन्यूएशन में मैंने सिर्फ इसलिए बताई कि आप समझ लें कि हर गांव, हर गली, हर मोहल्ले, हर क्षेत्र में कोई न कोई ऐसा दबंग पाया जाता है। अब आज की घटना, कल की घटना जो पार्ट 295 में बताई थी, उसमें गांव के दबंग महेंद्र ने अपने बेटे अमन को शेर कहा था और ये कहा था कि अपनी बकरी बांध कर संभाल कर रखो, वरना ये शेर है, शिकार तो करेगा।
296 में, कल वाली घटना, कल वाले जो एपिसोड है उसकी बात मैं कर रहा हूँ। और आज ऐसे ही एक दबंग परिवार की ये घटना है। दबंगई का आलम ये कि पड़ोसी की लड़की को उसके घर में घुसकर उसकी इज्जत तार तार की और बराबर करता रहा। लड़की के परिवार वालों में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो पुलिस को बता सकें, यहाँ तक कि वो प्रधान को बता सकें कि हमारे साथ ये जुल्म, ये ज़्यादती हो रही है। और वो सिर्फ इसके 18 साल के होने का इंतज़ार करते रहे। जैसे ही 18 साल की हुई, इसे तुरंत शादी करके वहाँ से बहुत दूर भेज दिया। वो बेचारी डर के मारे मायके भी नहीं आ रही थी कि मायके जाऊंगी तो फिर वही करेगा जो इसने पहले मेरे साथ किया है। जबकि नवविवाहिता का मायका प्रेम ये यथार्थ है और ये स्वतः सिद्ध सत्य भी है। नई ब्याह के जो भी बच्ची जाएगी वो जल्दी जल्दी, क्योंकि वो नई है उस परिवार में, परिवार छोटा हो चाहे बड़ा हो, वो इतनी कंफर्टेबल नहीं हो सकती इतनी जल्दी कि उसे मायके की याद ही ना आए। तमाम इसीलिए शादी के तुरंत बाद जो रीति रिवाज में चीज़ें बनाई गई हैं कि पहला त्यौहार होली का होगा तो आएंगी, दिवाली का होगा तो आएंगी, चौथ आएगी, इस तरह के कि साल भर के भीतर वो जल्दी जल्दी आ सके। लेकिन फिर भी वो यहाँ आने को तैयार नहीं थी। आप समझ सकते हैं वो क्यों आने की आने को तैयार नहीं थी। और दबंगई की पराकाष्ठा कि जब वो पहली बार घर आई तो भीतर से दिन दहाड़े उसे खींच कर ले जाने की हिम्मत, और इतना अत्याचार कह लें या दबंगों की इतनी इतने हौसले को देख के उसके पति और भाई दोनों का सब्र टूट गया और दोनों ने वहीं गिराकर उसकी हत्या कर दी। इतना सब बताने के बाद भी मैं इस कत्ल को जायज़ नहीं ठहरा सकता, क्योंकि ये कानूनन अपराध है और आईपीसी में कोई ऐसा प्रोविज़न नहीं है जिसमें गुड मर्डर या बैड मर्डर को कैटेगराइज किया गया हो। और दूसरा, सेंटिमेंट्स के संबंध में कहीं कोई जिक्र आईपीसी में नहीं है।
अपराध को सिर्फ अपराध की श्रेणी में इंडियन पेनल कोर्ट में रखा गया है। उस समय मैं सार्वजनिक रूप से आकाश, प्रीति और गुड्डू के प्रति सहानुभूति भी नहीं व्यक्त कर सकता था, ऑफिशियल पोजीशन की वजह से। लेकिन सच बात यह भी है कि मेरे मन में बाकी पुलिस वालों की तरह इन तीनों के प्रति सहानुभूति थी। कल बहुत ढेर सारे लोगों ने कमेंट किया है दबंगई को लेके, बहुत अच्छे कमेंट भी और बहुत बुरे कमेंट भी। लेकिन जिसके ऊपर बीतती है वो जानता है दबंग क्या होता है। प्रवीण कुमार ने एक कमेंट किया है, मैं चाहूँगा आप भी देखेंगे कल के एपिसोड में। प्रवीण कुमार ने कमेंट किया है कि मेरे गांव में भी एक दबंग है जिसने मेरे पूरे परिवार का सत्यानाश कर दिया, मेरा बचपन मुझसे छीन लिया, परिवार को बदहाली और गरीबी में ढकेल दिया। बहुत दुख भरी कहानी है। सच सिर्फ ये है कि मैं जिंदा हूँ। प्रवीण भाई, मेरी पूरी सहानुभूति आपसे है, लेकिन अब जब हम इतने एडवांस हो गए हैं, कम्युनिकेशन का इतना अच्छा साधन है, आप अपनी बात को प्रॉपर फोरम पर ज़रूर रखें। मुझे उम्मीद है आपको न्याय भी मिलेगा। बीते दिनों की बात हो गई जब फ़ोन नहीं थे, जब मोबाइल नहीं थे, जब इंटरनेट नहीं थे। जो दरोगा ने कह दिया वही सही था, जो उसने केस डायरी में लिख दिया वो पत्थर की लकीर थी, क्योंकि उसको कंट्राडिक्ट करने के लिए हमारे पास कुछ नहीं होता था। ये उस ज़माने की बात ज़रूर होगी, अब ऐसा नहीं है। अब तो अगर चार चश्मदीद ये कहें कि साहब मैंने घटना सामने देखी है, मैं मौजूद था, तो सीडीआर में उनकी लोकेशन देखी जाती है, ये थे कि नहीं थे। मैं किसी घटना में पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि गवाह प्लांट कराए जाते थे पहले। छः आदमी खड़े हो गए, साहब मैं इस किनारे खड़ा था, मैं उस किनारे खड़ा था, इसने चाकू चलाया तो मैंने देखा, इसने गोली चलाई तो मैंने देखा। अदालत की कार्रवाई कागज़ पर, एविडेंस जो होता है उस पर ही होती है। वो लाख कहता रहा कि नहीं साहब ये कलकत्ता में थे, ये बम्बई में थे, लेकिन कोई एविडेंस नहीं है। सीसीटीवी भी नहीं हुआ करते थे कि लोग अगर मॉल में गए हैं तो उस दिन की, उस समय की सीसीटीवी फुटेज ला के दे सकें कि साहब मैं फ़लाँ मॉल में था, मैं फ़लाँ बाज़ार में था। तो प्रवीण भाई आपको भी ये अब करना होगा और अब ऐसे दबंगों के दिन आ गए हैं। <clears throat> कुछ और सवाल लगे हाथ में बता दूं। एक उपमा मिश्रा जी हैं, उन्होंने कहा फलटरू से अगर साफ़ कर दिया जाए बंदूक की नाल को, जो डी बी कल चलाई गई थी उसमें, तो उसका पता नहीं लगता। उपमा जी, ये पुल थ्रू होता है। एक डोरी में एक रगमाल का का वो होता है, कपड़ा होता है, उसमें थोड़ा सा ऑयल लगा के और उसको ऊपर से नीचे बैरल में और नीचे से ऊपर दम लगा के खींचा जाता है, जिससे भीतर जो बारूद या उसके जो कण होते हैं, जो लगे होते हैं, वो उससे साफ़ हो जाते हैं और अगले फायर में उससे बैरल को नुकसान होने का अंदेशा नगण्य या शून्य हो जाता है। जो फोर्सेस में जिनके पास भी असलहे हैं, वो असलहे के साथ साथ ये पुल थ्रू भी रखते हैं। उसको कॉमन लैंग्वेज में फुल थ्रू भी कहते हैं, पलटरू नहीं कहते। एक मिस्टर चौहान हैं, आइसबर्ग चौहान, अगर मैं ना उन्हीं लोगों का रिप्लाई करता हूं जो अपने नाम से होते हैं, क्योंकि पता नहीं क्या नाम है, कौन है, पता नहीं होता। तो उन्होंने ये लिखा कि भाई इन दबंगों में कॉन्फिडेंस ये कहाँ से आता है। मैंने आपको बताया है कि उनका कहना है, वो गाना बजा के कहते हैं, ताल ठोंक के कहते हैं, सीना ठोंक के कहते हैं कि पैसे में बहुत ताकत है, इसीलिए ये कॉन्फिडेंस भी आता है। एक मुजाहिद इस्लाम साहब हैं, इन्होंने दस बारह मैसेज कल के कमेंट, दस बारह कमेंट किए हैं। इनकी अपेक्षा ये है कि हमें जब इतनी दुर्गंध है लाश में तो डॉक्टर पोस्टमार्टम करते समय क्या करता है। तो पोस्टमार्टम के बारे में भी मैंने अपनी शुरुआती तीसरे, चौथे या पाँचवें एपिसोड में पूरी बात बताई है कि डॉक्टर दूर बैठते हैं और जो क्लास फोर्थ एम्प्लाई है, ज़्यादातर स्वीपर्स हैं, वो नाक में वही कपूर से बंधे हुए कपड़े को लगा के ही पोस्टमार्टम करते हैं। वो असहनीय उसकी दुर्गंध होती है, नहीं सहन कर सकता कोई। और वो चूँकि दिन में आठ आठ नौ नौ दस दस करते हैं, तो इसलिए उन्हें बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता बस, लेकिन तब भी वो नाक में बांधते हैं, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी और काम करने के दृष्टिकोण से भी। वहीं से वो ज़ोर ज़ोर आवाज़ लगाते हैं। जहाँ कन्फ्यूज़न होता है वहाँ डॉक्टर भी नाक में वही रुमाल और कपूर लगा के नज़दीक से नज़दीक से आके देखता है। मैं बार बार कह रहा हूँ कि इस तरह के दबंग आज भी हैं, लेकिन हमको, आपको और सोसाइटी को खड़ा होना पड़ेगा। एक शेर है शाकिब सिद्दीकी साहब का कि वो लोग जो डरते हैं जालिम के जुल्म से, वो लोग जो डरते हैं जालिम के जुल्म से, उनको भी करबला का किस्सा सुनाइए।
करबला का किस्सा मशहूर है, जो होली बुक कुरान में दिया हुआ है, कहीं भी नेट पे मिल जाएगा। आप भी कभी उसको देखिए कि कितनी जुल्म ज़्यादती होती है। और एक और शेर इसी सिलसिले में लिखने वाले का नाम मुझे याद नहीं है कि हर जुल्म चुपचाप सह जाते हो, क्यों तुम ज़िंदगी की तौहीन कर जाते हो। नहीं सहना चाहिए, लिमिट है हर चीज़ की। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी बातों से सहमत होंगे। अगर आपकी भी इस सिलसिले में कोई राय है या मेरी राय से आप सहमत नहीं हैं तो हमें ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।